हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ज़बरदस्त चार्टिंग पैटर्न के ऊपर बताने जा रहा हूं और ये जो चार्टिंग पैटर्न के बारे में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये आपको चार्ट पे रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलेगा, लेकिन हम इसको चार्ट पे आइडेंटिफाई जनरली नहीं कर पाते हैं। एज ए रिजल्ट ये जो चार्टिंग पैटर्न है ये हमें जो हिंट और इंडिकेशंस देता है, ये जो चार्टिंग पैटर्न हमें कुछ कहना चाहता है उसको यहाँ पे हम समझ नहीं पाते हैं। एज ए रिजल्ट क्या होता है, हम जो प्रॉफिट मेकिंग अपॉर्चुनिटी हमें मिलता है वो अपॉर्चुनिटी को यहाँ पे हम मिस कर देते हैं। तो आज के बाद जब आप इस चार्टिंग पैटर्न को सीख लेंगे तो आप इसको ईजिली समझ सकते हैं ये क्यों फॉर्म हुआ है और इसके फॉर्म होने का मतलब क्या है। फिर आप इसके बेसिस पे जो एक प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिलता है वो आप यहाँ पे बना सकते हैं, वो अपॉर्चुनिटी को यहाँ पे आप मिस नहीं करेंगे। और यहाँ पे जो हम चार्टिंग पैटर्न के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं इसके ऊपर हम रेगुलर वीडियो बनाते रहेंगे और इसके ऊपर हमने एक सीरीज का शुरुआत किया और ये इसका पहला वीडियो है। इसके ऊपर आपको ढेरों वीडियो आएगा, एटलीस्ट आपको 25 से 50 वीडियो इस सीरीज के ऊपर देखने को मिलेगा जहां पे हम different type of charting pattern के ऊपर बात करेंगे। तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप different type of charting pattern को सीखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करो वो वीडियो आप तक पहुंचे, आप उस वीडियो को मिस ना कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं चार्टिंग पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पे हम आज जो चार्टिंग पैटर्न के ऊपर बात करने जा रहे हैं उसका नाम है आपका BROADENING BOTTOM CHART PATTERN, जिसको हम लोग MEGAPHONE पैटर्न भी बोलते हैं। क्यों MEGAPHONE पैटर्न बोलते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे जो आपको ये पैटर्न दिख रहा है यही आपका क्या है, BROADENING BOTTOM CHART PATTERN। तो इसके ऊपर हम आगे डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले इससे रिलेटेड जो कुछ पॉइंट है वो हम समझ लेते हैं, फिर हमें ये जो पैटर्न है इसको समझने में और ज़्यादा आसानी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कोई भी चार्ट पैटर्न देख रहे हैं जिसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं वो, या फिर आप कोई भी चार्ट पैटर्न देख रहे हैं, सबसे पहले उस पैटर्न में आपको क्या-क्या देखना है। सबसे पहले आपको देखना है कि जो पैटर्न के बारे में बात करें या फिर आप सीखने की कोशिश करें वो पैटर्न क्या है, वो डायरेक्शनल है या फिर नॉन डायरेक्शनल है। पैटर्न आपका डायरेक्शनल हो सकता है या फिर नॉन डायरेक्शनल हो सकता है। अगर डायरेक्शनल है तो उसका डायरेक्शन क्या है, बुलिश है या फिर बियरिश है, वो भी आपको फाइंड करना पड़ेगा। अगर नॉन डायरेक्शनल है तो फिर वहां पे हम क्या काम कर सकते हैं वो भी आपको देखना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट ये चीज़ आपको ध्यान देना है। दूसरा कि यहाँ पे हमें सिग्नल क्या मिल रहा है, कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रेंड का हिंट मिल रहा है, या फिर यहाँ पे हमें रिवर्सल का हिंट मिल रहा है, या फिर नॉन डायरेक्शनल जिसको हम लोग रेंज बाउंड मार्केट बोलते हैं उसका हिंट मिल रहा है। तो एग्जैक्ट ये हमें कहना क्या चाह रहा है वो आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, तभी आपको कोई चार्टिंग पैटर्न trading में हेल्प करेगा। अदरवाइज चार्टिंग पैटर्न के बारे में इंफॉर्मेशन लेके भी आप सही तरीके से उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, उसका इंप्लीमेंटेशन नहीं कर पाएंगे। तो चार्टिंग पैटर्न को तो सीखना जरूरी है, साथ ही साथ उसका इंप्लीमेंटेशन कब करना है, कैसे करना, वो भी आपको आना चाहिए। अदरवाइज आपके पास नॉलेज होके भी उस नॉलेज का कोई फायदा आप नहीं उठा सकते हैं। उसके बाद जब ये चार्टिंग पैटर्न फॉर्म होता है उस टाइम पे वॉल्यूम का जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है वो भी आपको देखना पड़ेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको प्राइस एक्शन को भी समझना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली मैटर हमें यही करता है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे, टारगेट फाइंड करेंगे और स्टॉप लॉस। जब आप trading करते हैं तो यही तीन चीज़ इंपॉर्टेंट होता है, एंट्री, टारगेट, स्टॉप लॉस। और ये जो चार्टिंग पैटर्न के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं वो आपको क्लियर एंट्री पॉइंट देता है, क्लियर आपको टारगेट प्राइस देता है और क्लियर कट एकदम स्टॉप लॉस देता है, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो चलिए आज हम BROADENING BOTTOM CHART PATTERN के ऊपर बात करते हैं, जिसको हम लोग शॉर्ट में MEGAPHONE CHART PATTERN भी बोलते हैं। तो सबसे पहले अगर आप कोई भी चार्ट पैटर्न देख रहे हैं तो ये सब चीज़ को ध्यान में रखना है, और आज भी हम जो चार्ट पैटर्न के ऊपर बात करेंगे इन सब पॉइंट के ऊपर ध्यान रख के ही बात करेंगे। तो यहाँ पे आज जो हम बात कर रहे हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यहाँ पे हम BROADENING BOTTOM CHART PATTERN के ऊपर यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना होगा, ये जो पैटर्न यहाँ पे आपको दिख रहा है यही आपका क्या है, BROADENING BOTTOM CHART PATTERN। यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना होता है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको एटलीस्ट दो हाई फाइंड करना होता है और दो लो फाइंड करना होता है। मतलब यहाँ पे जो ये पैटर्न फॉर्म हो रहा है ये क्या फॉर्म हो रहा है, यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हैं, ये आपका लो है और उसके नीचे ये बना है। मतलब यहाँ पे लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होता है और लोअर लो पैटर्न के बारे में हम ऑलरेडी इंट्राडे वाले वीडियो में भी रेगुलर बेसिस पे डिस्कस करते रहते हैं। उसके बाद ऊपर में देख सकते हैं आपका ये हाई बना है, फिर ये हाई बना, फिर इससे ऊपर हाई बना, मतलब ऊपर में आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा होता है। मतलब नीचे में लोअर लो और ऊपर में हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा, मतलब यहाँ पे जो बॉटम बना ये बॉटम आपका क्या हो रहा है, बॉटम आपका धीरे धीरे वाइड हो रहा है, इसी के लिए हम बोलते हैं BROADENING BOTTOM PATTERN। और ये कब फॉर्म होता है, देखिए प्राइस जब ऊपर से नीचे गिरता है तब ये फॉर्म होता है, इसलिए इसको हमने क्या नाम दिया, बॉटम। बॉटम क्यों फॉर्म हुआ, क्योंकि ये जो डाउन ट्रेंड होता है उसके बॉटम का इंडिकेशन करता है। और उसके बाद, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जनरली हमें रिवर्सल देखने को मिलता है। मतलब ये हमें यहाँ पे क्या फाइंड करके देगा, ये हमें यहाँ पे एक रिवर्सल फाइंड करके देगा, यानी मार्केट के रिवर्सल ट्रेंड को ये हमें आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है।
तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, पहला क्राइटेरिया क्या है कि ये पैटर्न हम तभी ड्रॉ करेंगे जब यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, दो हाई और दो लो मिलेगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो देख सकते हैं पहला हाई आपका यहाँ पे है, दूसरा हाई यहाँ पे है, तीसरा हाई यहाँ पे, यानी यहाँ पे मुझे दो या दो से ज़्यादा हाई मिला, नीचे में हमें दो या दो से ज़्यादा लो चाहिए। तो पहला लो हमें यहाँ पे मिला और दूसरा लो यहाँ पे मिला, मतलब इस पॉइंट पे हमारा क्या हुआ, ये जो पैटर्न है, चार्टिंग पैटर्न है, वो चार्टिंग पैटर्न कंप्लीट हो गया है। ठीक है, अब यहाँ पे हम इसके बेसिस पे entry point, exit point, target, stop loss कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हमने लाइन ड्रॉ किया, सिंपल सा मेथड है, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। जैसे इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो वो क्या हो जाएगा हमारा, वो हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज ध्यान रखना पड़ेगा, ड्यूरिंग द पैटर्न आपको वॉल्यूम पे भी ध्यान देना पड़ेगा। वॉल्यूम क्या होना चाहिए, बिलो एवरेज वॉल्यूम होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ से चार्टिंग पैटर्न स्टार्ट हुआ है, वॉल्यूम आपका बिलो एवरेज वॉल्यूम है, जितना वॉल्यूम होना चाहिए था उससे कम वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज चल रहा है, मतलब मार्केट धीरे धीरे नीचे तो गिर रहा, लेकिन साथ ही साथ क्या हो रहा, कंसोलिडेशन भी यहाँ पे आपका होता जा रहा है। इसलिए इसको हम लोग बॉटमिंग आउट भी बोल सकते हैं, मतलब यहाँ पे इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट आपका बॉटम फॉर्मेशन कर रहा है और इसके जरिए आप मार्केट के बॉटम को आप सही तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और सही टाइम पे यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं जब हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है। तो एंट्री हमें कब लेना, इसको मैं आपको चार्ट पे ले जाके वापस से सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा, यहाँ पे आपको सीखना। जब यहाँ पे ब्रेकआउट देगा ये हमारा एंट्री होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा, ये जो पैटर्न है इसका जो लोएस्ट पॉइंट है, जो ये लाइन है उससे थोड़ा सा नीचे यहाँ पे हम स्टॉप लॉस लगा देंगे। मतलब यहाँ पे हमें क्लियर कट स्टॉप लॉस मिला है, अच्छा खासा स्टॉप लॉस मिला है। एंट्री पॉइंट यहाँ पे, टारगेट प्राइस क्या होगा। अब ये पैटर्न जो है इसमें जो भी इसका हाईएस्ट पॉइंट है, लोएस्ट पॉइंट है, दोनों को आप ज्वाइन कीजिए स्ट्रेट लाइन के थ्रू। जो लेंथ स्ट्रेट लाइन का होगा वही क्या लेंगे, लेंथ हम टारगेट प्राइस का रखेंगे, कहाँ से, ब्रेकआउट के बाद। जितना इसका लेंथ है सेम लेंथ का यहाँ पे हम क्या रखेंगे, अपना लाइन ड्रॉ करेंगे, ये हमारा टारगेट प्राइस होगा और जनरली इस टारगेट प्राइस तक प्राइस आता हुआ दिखेगा। तो इसके बेसिस पे ये एक स्ट्रेटजी है और इसके बेसिस पे हम दूसरा स्ट्रेटजी भी फॉर्म कर सकते हैं, उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम चार्ट पे आते हैं और इसको वापस से एक बार और आपको एक्सप्लेन करते हैं लाइव चार्ट में, जो कि हमें फॉर्मेशन देखने को मिला है। चार्ट पे आने से पहले जो हमने चार्ट चीज डिस्कस किया था कि चार्टिंग पैटर्न से हमें मिलना चाहिए, वो यहाँ पे हमें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। सबसे पहले डायरेक्शनल, ये जो है आपका चार्टिंग पैटर्न, ये आपका डायरेक्शनल चार्टिंग पैटर्न है और डायरेक्शनल हमें क्या बता रहा है, ये बुलिश पैटर्न है। मतलब प्राइस जब ऊपर से नीचे आता, बॉटम फॉर्मेशन के टाइम में ये चार्टिंग पैटर्न फॉर्म होता, उसके बाद ये हमें रिवर्सल को इंडिकेट करता, मतलब ये आपका बुलिश चार्टिंग पैटर्न है।
पैटर्न टाइप क्या है? रिवर्सल पैटर्न टाइप है, ऑलरेडी मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया। उसके बाद वॉल्यूम क्या है? वॉल्यूम आपने देखा कि जब ये चार्टिंग पैटर्न फॉर्म हो रहा तो वहाँ पे वॉल्यूम आपका डिमिनिश हो रहा, वॉल्यूम बहुत कम है, मतलब volume should be diminishing throughout the pattern. उसके बाद ब्रेकआउट कब मिलता है? ब्रेकआउट मिलता है closing above the upper trend line, यानी ये जो अपर ट्रेंड लाइन आपका फॉर्म होता है इस तरह का, तो इसके ऊपर जैसे ही निकला, क्लोजिंग इसके ऊपर जैसे ही दिया, वहां पर हमें क्या देखने को मिला? ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। मतलब इसके थ्रू सारा कुछ यहाँ पे हमें क्लियर कट समझ में आ गया। अब हम चार्ट पे चलते हैं, इसको और डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम देखिए, यहाँ पे अब हम रिलायंस के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे आप लोगों के मन में एक रेगुलर क्वेश्चन रहता है जो कि हर एक वीडियो में हमें सुनने को मिलता है, टाइम फ्रेम। तो उसका मैं आंसर पहले कर देता हूँ। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं, पाँच मिनट, पंद्रह minute, one hour, two hour, three hour, four hour, जो भी टाइम फ्रेम आपके लिए सुटेबल है। किसी भी टाइम फ्रेम में ये पैटर्न मिल गया, उसके बेसिस पे आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। यहाँ पे टाइम फ्रेम का कोई लिमिटेशंस नहीं है। यहाँ पे हम डेली चार्ट का टाइम फ्रेम लिए, आप कोई भी टाइम फ्रेम ले सकते हो क्योंकि ये पैटर्न मुझे डेली टाइम फ्रेम मिला। यहाँ पे एक और एग्जांपल लेंगे जहाँ पे हम आवरली चार्ट में भी देखने की कोशिश करेंगे। तो ये पैटर्न आपको जिस भी टाइम फ्रेम मिलता है उस टाइम फ्रेम के बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हो, चाहे वो फाइव मिनट हो या फिर टेन मिनट हो या फिर फिफ्टीन मिनट हो। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने megaphone का फोटो क्यों लिया, क्योंकि megaphone का देख सकते हैं आपका इस तरीके से क्या हो रहा, शेप जा रहा। सेम शेप आपको यहाँ पे देख रहा, धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये आपका वाइड हो रहा है इसका एरिया। देखिए यहाँ पे एरिया छोटा है, धीरे धीरे इसका एरिया वाइड होता जा रहा है। और यही क्या बनाता है, यही पैटर्न को हम लोग बोलते हैं BROADENING BOTTOM PATTERN, जहाँ पे बॉटम आपका धीरे धीरे ब्रॉड होता चलता है, यानी का जो विथ है वो धीरे धीरे यहाँ पे आपका इंक्रीज होता जाता है। यहाँ पे विथ कम है, यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे और ज़्यादा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट क्या था, हमें टू हाई चाहिए और टू लो चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हमें टू हाई या टू लो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। पहला हाई हमें यहाँ पे मिला, दूसरा हाई यहाँ पे, मतलब दो हाई यहाँ पे मिल गया, और ये आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। एक हाई यहाँ पे, इससे ऊपर हाई बना है, मतलब ये आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है। क्राइटेरिया पहला सेटिस्फाई हो गया, हायर हाई पैटर्न और दो हाई हमें चाहिए। दूसरा क्राइटेरिया क्या है, हमें यहाँ पे लोअर लो पैटर्न चाहिए और दो लो चाहिए एटलीस्ट। पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, और इससे नीचे ये लो बनाया, मतलब ये लोअर लो पैटर्न को फुलफिल किया, और पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, मतलब मुझे दो हाई मिल गया, दो लो मिल गया, मतलब ये जो पैटर्न है ये मेरा पैटर्न सही है और यहाँ पे ये पैटर्न मेरा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो लाइन है इसको हम एक्सटेंड करते चलेंगे। जैसे ही लाइन को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दिया, क्या होगा, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। उससे पहले थ्रू आउट द पैटर्न क्या होना चाहिए, वॉल्यूम आपका डिमिनिश होना चाहिए, जो कि मैंने आपको एग्जांपल बताया था। तो यहाँ पे देखिए थ्रू आउट द पैटर्न जो वॉल्यूम है आपको एवरेज वॉल्यूम से यहाँ पे आपको कम वॉल्यूम देखने को मिलेगा। क्लियर है।
तो क्या क्या हुआ, हमें दो हाई चाहिए, दो लो चाहिए, मिल गया। Higher high lower low pattern चाहिए था, मिल गया। अब यही चीज़ यहाँ पे हमें चाहिए था और इसी के लिए इसको megaphone पैटर्न भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे megaphone का शेप हमें देखने को मिलता है। तो अगर कोई आपको megaphone पैटर्न बोले तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, यही पैटर्न है जिसको हम लोग बोलते हैं BROADENING BOTTOM CHART PATTERN। तो यहाँ पे अब हमें एंट्री पॉइंट क्लियर हो गया। ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया यहाँ पे perfect entry point. Stop loss हमने क्या डिफाइन किया था, जहाँ पे लाइन का लोएस्ट पॉइंट है उससे थोड़ा सा नीचे हम स्टॉप लॉस रखेंगे, यानी देख सकते हैं ये इसका लोएस्ट पॉइंट है, इसके करीब यहाँ पे हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। ठीक है, क्या हो गया एंट्री पॉइंट स्टॉप लॉस। अब क्या बचता है, मेन हमारा टारगेट प्राइस बचता है। तो टारगेट प्राइस के लिए क्या बोला था, जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है और लोएस्ट पॉइंट है, यहाँ तक हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए ये स्ट्रेट लाइन है, ये लाइन कितने पॉइंट का, 308 पॉइंट का ये लाइन हमें फॉर्म हुआ है। तो ऊपर में भी क्या करेंगे, एटलीस्ट हमें 308 पॉइंट का टारगेट प्राइस लेंगे, यानी यहाँ पे हम लंबे टारगेट प्राइस के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, लाइन ड्रॉ करके ऊपर लिए और यहाँ पे हमारा 317 पॉइंट का बना है और इस लेवल करीब आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस इसने हिट किया है। तो क्लियर कट हमें entry point, stop loss, target price सारा कुछ यही पैटर्न हमें फॉर्म करके दे रहा है और कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। जो क्राइटेरिया मैंने बताया था वो सारा क्राइटेरिया को फुलफिल होगा तभी ये पैटर्न वैलिड होगा, अदरवाइज ये पैटर्न वैलिड नहीं होगा। और यहाँ पे मैं आपको बताऊं, मैं इसको थोड़ा सा हाइड करना चाहूँगा, देख सकते हैं इसको मैं हाइड करना चाहूँगा। अब यहाँ पे जो पैटर्न फॉर्म हो रहा है, इस तरह का पैटर्न आपको रेगुलर चार्ट पे देखने को मिलता है या नहीं मिलता? रेगुलर देखने को मिल जाएगा अगर आप सही तरीके से आइडेंटिफाई करोगे। 5 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट, सब जगह निफ्टी, बैंक निफ्टी, हर एक जगह पे आपको वीक में एक इस तरह का पैटर्न फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, नहीं तो मंथ में तो देखने को मिल ही जाता है। तो इस तरह के पैटर्न से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और इसके बेसिस पे जो बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी हमें प्रॉफिट मेकिंग का मिलता है वो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हम लोग मिस नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक एग्जांपल बता दिया, यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं, हम बीएसई के चार्ट पे आते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे भी क्या हुआ, यहाँ पे हमने megaphone लगा रखा क्योंकि megaphone का शेप यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है धीरे धीरे। यहाँ पे लेंथ कम है, यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे और ज़्यादा, यहाँ पे और ज़्यादा, यहाँ पे और ज़्यादा, मतलब जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं इसका जो विड्थ है, इसका जो चौड़ाई है वो आपका इंक्रीज होता जा रहा है। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए था, यहाँ पे हमें चाहिए एटलीस्ट टू हाई और हाई हाई पैटर्न का फॉर्मेशन। यहाँ पे हाई बना, इससे ऊपर यहाँ पे हाई बना, मतलब हाई हाई पैटर्न का फॉर्मेशन है। पहला हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, मतलब दो हाई यहाँ पे मिल गया, पहला क्राइटेरिया सेटिस्फाई। दूसरा नीचे में लो यहाँ पे बना, इससे नीचे लो यहाँ पे बना, मतलब लो लो पैटर्न का फॉर्मेशन किया, पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, मतलब दूसरा क्राइटेरिया भी इसने कंप्लीटली सेटिस्फाई कर दिया। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, अब यहाँ पे देखिए पैटर्न अभी तक कंप्लीट हुआ नहीं, इसको आप आगे वॉच भी कर सकते हैं, इसलिए मैंने एक लाइव पैटर्न आपको बताया और एक जो पैटर्न कंप्लीट हो गया उसको बताया। मतलब ये जो BROADENING BOTTOM PATTERN है उसका फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट देना बाकी है। अगर ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे हम इस लेंथ का क्या रख सकते हैं, ये जो लेंथ बनेगा इस लेंथ का हम ऊपर में टारगेट प्राइस रख सकते हैं, यानी 80 पॉइंट के करीब यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस रखते हैं, जो कि आपका होगा लगभग 11% से 12% के करीब यहाँ पे आपको लंबा टारगेट प्राइस होगा। लेकिन कब होगा, अगर ये इस व्हाइट वाले लाइन को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग देता है, अभी दे या फिर 5 दिन बाद दे या फिर एक हफ्ते बाद दे, जब कभी भी इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर क्या देगा, ये क्लोजिंग देगा, तो उसके बेसिस पे यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। और देख सकते हैं बीएसई का यहाँ पे हमने आवरली चार्ट लिया, यहाँ पे हमने डेली चार्ट नहीं लिया, यहाँ पे हमने आवरली चार्ट लिया। तो यहाँ पे टाइम फ्रेम का कोई लिमिटेशंस नहीं है, जो टाइम फ्रेम आपके लिए सूटेबल है वो टाइम फ्रेम आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आप लाइव देख सकते हैं, इसको आप आगे फॉलो भी कर सकते हैं। अगर ये ब्रेकआउट दिया तो ये हमें अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखा सकता है, यानी अगर ये यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो ये आपका कहाँ तक जा सकता है, ये आपका 850 के लेवल तक बीएसई आपको वापस से जाता हुआ दिख सकता है। तो आप बीएसई को आगे ट्रैक भी कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं ये जो पैटर्न है ये आपको यहाँ पे एकदम क्लियर कट समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हमने क्या बताया था, इसके बेसिस पे हम दो स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं। एक स्ट्रेटजी के बारे में तो मैंने बता दिया आपको, वीडियो का लेंथ थोड़ा सा लंबा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से समझा रहा हूँ, इसलिए आपको ध्यान देना पड़ेगा। वापस से हम किस पे आते हैं, रिलायंस पे आते हैं, क्योंकि ये पैटर्न का फॉर्मेशन नहीं हुआ है। यहाँ पे पैटर्न का फॉर्मेशन हो गया, यहाँ पे मैं आपको पैटर्न वापस से दिखाना चाहूँगा। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, हम इस लाइन को और आगे की तरफ एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दूसरा स्ट्रेटजी हमारा क्या हो सकता है, जब यहाँ पे ब्रेक करके इसके ऊपर निकला है तो ये हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट नहीं बनेगा, ये एंट्री पॉइंट बनेगा हमारा स्ट्रेटजी नंबर वन में। लेकिन यहाँ पे हम स्ट्रेटजी नंबर टू पे जा रहे हैं तो ये हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट नहीं बनेगा। एंट्री पॉइंट क्या बनेगा, जब ये वापस से इस लाइन को रिटेस्ट करेगा, यानी यहाँ से ब्रेक करके ऊपर निकलेगा और वापस से जब इस लाइन को रिटेस्ट करेगा, ये हमारा बनेगा क्या, ये हमारा बनेगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट। यानी इस लाइन को ब्रेक आउट करके ऊपर निकला, इस लाइन को वापस से रिटेस्ट किया, तो ये जो यहाँ पे रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, ये लाइन अब क्या बन जाएगा, सपोर्ट लेवल बन जाएगा और यहाँ से प्राइस आपका रिवर्सल दिखाएगा, इसलिए ये हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस क्या बनेगा, जो कैंडल ब्रेकआउट दिया इसका लोएस्ट पॉइंट, ये हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काउंट करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस भी छोटा होगा अगर आप स्ट्रेटजी टू का इस्तेमाल करते हैं तो। उसके बाद टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा सेम रहेगा, जो यहाँ पे टारगेट प्राइस का लेंथ था वही टारगेट प्राइस का लेंथ रहेगा। यानी आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग आपका 25-23 है, तो यहाँ पे आपका 28-23 के करीब टारगेट प्राइस रहेगा, जो कि इसने आसानी से हिट कर दिया। जो भी हमारा टारगेट प्राइस था वो यहाँ पे हिट हो गया। चाहे यहाँ पे हम स्ट्रेटजी वन इस्तेमाल करें या फिर स्ट्रेटजी टू इस्तेमाल करें, दोनों में यहाँ पे इसने क्या किया, इसने अपने टारगेट को हिट किया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे दो तरीके से ट्रेड ले सकते हैं। मैं आपको सारा कुछ एकदम डिटेल तरीके से बता रहा हूँ, जो कि बहुत कम जगह बताया जाएगा। ये सब जनरली पैसे लेके बताया जाता है, लेकिन फिर भी मैं आपको सारा कुछ फ्री में बता रहा हूँ। बहुत सारे जगहों पे आपको ये चीज़ देखने को नहीं मिलेगा, आप खुद भी ये सारा सर्च कर सकते हैं। ये सारा एक यूनिक स्ट्रेटजी है जो कि आसानी से आपको नहीं बताया जाएगा। सो उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, बस एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि हम इस तरह के और भी कंटेंट आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे, जिससे आपका इन्फॉर्मेशन बढ़ेगा और ये आपके प्रॉफिट मेकिंग डिसीजंस को इंप्रूव कर सकता है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।